Hello friends, तो आज के वीडियो में YouTube select audience setting के बारे में बताने वाला हूं। YouTube में जब आप वीडियो अपलोड करते हैं तो आपको जो है ये Select audience setting सही से करना है, तभी जो है आपका youtube video सही ऑडियंस तक पहुंचेगा और आपका जो है चैनल ग्रो होगा। तो चलिए जो है यहाँ पे yt studio application को ओपन कर लेते हैं। आप क्रोम ब्राउज़र से अपलोड करते हैं वीडियो, वहाँ भी जो है Select audience का ऑप्शन मिलता है, या youtube में अपलोड करने के बाद जब आप yt studio में यहाँ पे आप उसमें टेक्स्ट वगैरह लगाते हैं, थंबनेल वगैरह लगाते हैं, तो यहाँ पर भी जो है आपको वीडियो में Select audience का सेटिंग मिलता है। तो चलिए यहाँ पे जो है एडिट वाले ऑप्शन पे जाते हैं और यहाँ पे देखिए ऑडियंस वाला ऑप्शन रहता है। तो यहाँ पे दो पार्ट है, तो दोनों पार्ट को पहले समझेंगे। तो सबसे पहला पार्ट है कि यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना रहता है आपका वीडियो, कि आपका वीडियो जो है यहाँ पे पहला वाला yes it is made for kids रखना है या no it is not made for kids, यानी ये बच्चों के लिए है या बच्चों के लिए नहीं है। तो यहाँ पे आपको कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करना चाहिए। तो सबसे पहला चीज़, अगर आप वीडियो बनाते हैं जो बच्चों के लिए है, कहने का मतलब जैसे कि पोएम वगैरह हो गया, ड्राइंग वगैरह वीडियो बनाते हैं, अल्फ़ाबेट वगैरह, चाहे कार्टून वगैरह, तो वो सब जो है पहला ऑप्शन रहेगा yes it is made for kids, यानी कि आपका वीडियो जो है youtube के नियम के अनुसार तेरह साल तक का ऑडियंस जो है आपका किड्स का सेक्शन में आता है, तो आपको जो है पोएम वगैरह, ड्राइंग वगैरह, ये सब जो वीडियो है वो सब आपको ये वाला ऑप्शन रख देना है। तो पहला ऑप्शन जब आप रखेंगे तो उसमें जो है ये ऑप्शन नहीं आएगा, ठीक है, आप एडवांस वाला सेटिंग करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर आप एक टेक्निकल यूट्यूबर हैं, गेमर हैं या फिर ब्लॉग वीडियो वगैरह बनाते हैं और आप चैनल में चाहते हैं कि आपका अच्छा अर्निंग हो, तो आपको जो है ये सेकंड वाला ऑप्शन रखना है कि no it is not made for kids, ये जो है बच्चों के लिए नहीं है, ठीक है ना, यानी तेरह साल से ऊपर वाले भी देखेंगे और आपका जो है सही ऑडियंस तक वीडियो जाएगा। और यहाँ पे अब जब no it is not made for kids वाला ऑप्शन जब करेंगे तो यहाँ पे एज रिस्ट्रिक्शन वाला भी आपको सेटिंग बताना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे दो है, yes restrict my video to viewer over अठारह साल, यानी कि मेरा वीडियो जो है अठारह साल के ऊपर वाले ही देखेंगे अगर पहला ऑप्शन आप रखेंगे। अगर कि आपके वीडियो में कुछ एडल्ट सीन वगैरह है, चाहे गाली गलौज वगैरह ये सब चीज़ यूज़ करते हैं, है ना, तो बहुत सारे रोस्टर वगैरह जो हैं जो रोस्ट करते हैं वीडियो वगैरह, तो उस तरह के लोग ये वाला ऑप्शन रखते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप जो है साफ़ सुथरा कंटेंट है, आप टेक्निकल यूट्यूबर हैं, ब्लॉगर हैं और आपका वीडियो में किसी तरह का कोई एडल्ट चीज़ नहीं है, गाली गलौज नहीं है, तो आपको no it is not made for kids रखना है। और यहाँ पे एडवांस सेटिंग में no don't restrict my video to viewer over eighteen, यानी इसका मतलब है कि मे, मेरा वीडियो जो है अठारह साल से ऊपर ऑडियंस तक सीमित ना रखे, यानी कि ऊपर वाले तो देखेंगे ही और नीचे वाले भी देख सकते हैं, अठारह साल से नीचे वाले भी देख सकते हैं, यानी अठारह साल के ऊपर ही सीमित नहीं रखना है, सभी के लिए कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, अठारह साल से नीचे वाले भी देख सकते हैं। तो मैं जो सेटिंग करता हूँ अपने वीडियो में, मैं टेक यूट्यूबर हूँ, टेक्निकल वीडियो बनाता हूँ, है ना, तो मैं ये ऑप्शन रखता हूँ no it is not made for kids, और दूसरा ऑप्शन यहाँ पे एडवांस वाला में no don't restrict my video to viewer over 18, यानी कि जो है मेरा वीडियो 18 साल से ऊपर वाले तो देखेंगे, साथ में नीचे वाले भी देख सकते हैं, और ये बच्चों के लिए नहीं है। तो इसमें क्या होगा कि चैनल का सारा फीचर्स वगैरह जो मिलेगा, आपका अच्छा इनकम भी आएगा, क्योंकि जो यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन, एज रिस्ट्रिक्शन वाले वीडियो होते हैं वो बहुत सारे एरिया में जो है वो मतलब अलाउ नहीं रहते हैं, वो आपका वीडियो कम ऑडियंस तक जाएगा। इसलिए आपको जो है इस तरह का सेटिंग रखना है। और अगर आप प्योर जो है सिर्फ बच्चों के लिए कंटेंट बना रहे हैं तो आपको जो है बच्चों वाला ही सेलेक्ट रखना है। फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत होता है तो आप जो है डायरेक्ट कमेंट करके पूछ सकते हैं, या इंस्टाग्राम में मुझे डायरेक्ट मैसेज करके अपना कन्फ्यूजन जो है, जो भी दिक्कत है वो आप बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं वीडियो ये आपको हेल्पफुल रहा होगा। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।